जो नहीं मिला उसका क्या दुख मनाना, जो मिल गया है खुशी तो उसकी मनाओ ना। बहुत कुछ छूट जाता है ना पीछे, लेकिन आगे बढ़ते रहने के साथ साथ बहुत कुछ नया भी तो मिलता है ना। हेलो एवरीवन, राधे राधे दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप अच्छे होंगे। सो, यहाँ पे ना मैं अपना शाम का रूटीन आपको दिखाने वाली हूँ कि मेरा जो है गर्मियों में क्या रूटीन होता है। मतलब सर्दियों में थोड़ा अलग होता है और गर्मियों में थोड़ा अलग होता है, मतलब चेंज हो जाता है थोड़ा बहुत मौसम के हिसाब से। तो अभी यहाँ पे बजे हैं शाम के चार। थोड़ा बोलने में दिक्कत सी हो रही है क्योंकि अभी भी तबीयत ना ठीक नहीं है। बुखार मतलब सुबह ठीक होता है तो दोपहर को हो जाता है, दोपहर को ठीक होता है तो रात को हो जाता है, मतलब ऐसे ही चल रहा है। और जब ये मौसम बदलता है ना, अदला बदली होती है ना मौसम की, तो मेरे साथ तो ये दिक्कत होती है। और खुल के बुखार नहीं आता, थोड़ा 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 आता रहता है, जाता रहता है। दवाई से चला जाएगा, फिर दवाई का असर ख़त्म, फिर अपना जो है हो जाएगा बुखार। तो ऐसे ही चल रहा है मेरा। तो ज़्यादातर ये होता है सुबह का काम कर लेती हूँ मैं, दोपहर को आके तबीयत ख़राब हो जाती है, दवाई ले लो, फिर शाम का काम करने की जो है एनर्जी थोड़ी बहुत आ जाती है। तो अभी ना मैंने चाय बनाने के लिए रखी है, नीचे जो भैया काम कर रहे हैं ना उनके लिए चाय बनाई है। और ये तुलसी के पत्ते जो मैं तोड़ के रख लेती हूँ, अभी तो बियान से तुड़वाए हैं और चार बजे तो तोड़ ही लेते हैं वैसे भी। और ख़त्म हो गए थे मंदिर में भोग लगाने के लिए ठाकुर जी के, तो इनको ना धो के साफ़ करके मंदिर में ही रख देती हूँ एक साइड। तो जब भी भोग लेके जाते हैं तो कान्हा जी के लिए वहाँ से एक तुलसी पत्ता भोग में रख देते हैं, चढ़ा देते हैं, तो भोग लग जाते हैं। या किचन में रखते हैं या फिर फ्रिज में रखते हैं ना, तो याद नहीं रहता। और थोड़ा आलस भी मतलब ये होता है कि खाना बनाया, भोग निकाला, मंदिर में लगा दिया। कई बार मुझे याद नहीं होता, कई बार बच्चों को याद नहीं होता, तो ऐसे होता है। और जैसे ही मैंने भैया की चाय बना के ख़त्म करी, तब तक जो है टीचर भी आ गई थी बच्चों की, तो फिर उनके लिए चाय बनाने लगी। फिर मैंने साथ में अपने लिए भी बना ली। बाकी तो मैं टीचर के आने के एक घंटे बाद या आधा घंटे बाद मैं बना के देती हूँ, लेकिन आज ना मुझे और भी काम करने थे, तो उसके साथ में मैंने जो है चाय का काम अपना ख़त्म कर दिया। बाकी तो मेरे को ये होता है कि टीचर मतलब मैम जब आती है ना तो एक घंटे के बाद देती हूँ चाय, तो उनको भी बोर सा ना लगे क्योंकि वो दो ढाई घंटे बच्चों को पढ़ाती हैं। और यहाँ पे सारे जो बच्चों ने खेल खिलौने टॉयज़ वगैरह फैला के रखे हैं ना, तो अभी एक अलमारी बना दी है बच्चों की, तो उसमें भर के रखते हैं। बाकी तो सारे घर में फैला के रखेंगे और स्पेस भी अच्छा खासा है ना, तो बच्चों को दिक्कत होती नहीं है, तो जितना चाहे मर्ज़ी वो फैला ले, दो घंटे तीन घंटे, मैं अभी कुछ नहीं बोलती उनको। लेकिन एक टाइम पे उनको उठा के जो है रख देती हूँ संभाल के।
और फिर अपना किचन में जो है बर्तन वगैरह ये सब ना थोड़े से समेटने हैं मुझे, क्योंकि फैले फैले हो जाते हैं बच्चों के लंच बॉक्स, बॉटल और जो है सिंक के नीचे आजकल गंदगी रहती है तो वहाँ पे भी कपड़ा वपड़ा डालना पड़ता है मुझे, तो ऐसे होता है। तो अभी जो है मैम को चाय दे के आऊँगी, अपनी भी मैंने साथ में बना ली है, लेकिन अभी मेरी चाय गर्म है और जब मेरी चाय गर्म होती है ना और मेरे पास काम होते हैं तो मैं थोड़ा ठंडा करके वो थोड़ी सी ठंडी करती हूँ, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मुझे चाय गरम गरम ही अच्छी लगती है। लेकिन जब जब मेरे पास काम होते हैं ना तो मैं अपने काम करने पे ध्यान देती हूँ ज़्यादा, तो चाय मैं बैठ के नहीं पीती। तो अभी जहाँ जहाँ अंधेरा है वहाँ की लाइट ऑन कर रही हूँ, क्योंकि अंदर अंधेरा हो गया, बाहर अभी नहीं हुआ। अभी पाँच बजे के आसपास का टाइम है, मतलब मेरे को एक घंटा लग गया था ये सब करने में। और मेरे चार बजे से लेके रात के दस बजे तक का टाइम, मतलब ग्यारह भी बज जाते हैं, तो मेरा ये इन सब कामों में ही निकल जाता है। किसी किसी को ये सब चीज़ें बोरिंग लगती हैं, लेकिन मुझे नहीं लगती। मेरे को अपनी जो है फैमिली के लिए ये सब करना, खुद के लिए करना, बच्चों के लिए करना और घर को साफ़ सुथरा रखना, वो सब चीज़ें मुझे ज़्यादा अच्छी लगती हैं। सच में मतलब मैंने कुछ चीज़ें छोड़ी हैं ये सब चीज़ों के लिए। मैंने क्या छोड़ा है क्या नहीं छोड़ा वो तो बात की बात है। और अभी मैं चाय लेकर आ गई थी बाहर, तो अभी मेरी चाय गर्म है, तो तब तक मैं यहाँ पे झाड़ू लगा लेती हूँ। और अभी झाड़ू लगाने का टाइम मतलब अभी निकला नहीं है। मैं शाम को टाइम देख के झाड़ू लगाती हूँ, पाँच साढ़े पाँच बजे के बाद झाड़ू नहीं लगाती हूँ, क्योंकि शाम को ज़्यादा दिन छिपने वाला होता है। जब दोनों टाइम मिलते हैं ना तो झाड़ू नहीं लगाते हैं, कहते हैं उस टाइम पे ना लक्ष्मी जी घर पे आती हैं, तो उससे पहले झाड़ू लगा लेनी चाहिए। और फिर बैठ के चाय पी ली थी मैंने, फिर साथ में थोड़े से कपड़े भी धुले थे मैंने। और रूटीन में चेंज यही होते हैं गर्मियों में कि कपड़े मैं शाम को धोती हूँ, सुबह मैं नहीं धोती कपड़े, क्योंकि सुबह में अपने आप में ही बहुत सारे काम होते हैं, नहाना धोना, खाना बनाना, सफाई करना, पोछा लगाना, और इन सब में ना भागदौड़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। साथ में मेन काम होता है बच्चों को स्कूल छोड़ के आना, उनका लंच बनाना, वो सब। सर्दियों में थोड़ा सा इसलिए मैं धो लेती हूँ कपड़े कि सुबह धो देंगे तो शाम तक आई थिंक सूख जाएंगे इसलिए। और ये कपड़े मैंने यहाँ पे सुखाए हैं बालकनी के नीचे, तो रात को ऐसे कोई दिक्कत भी नहीं होगी। और एक ये वजह भी है मेरे साथ कपड़े धोने की कि मैं जब कपड़े धोती हूँ ना तो बालकनी के नीचे ही डालती हूँ, मैं ना खुले में डालती हूँ ना मुझे छत पे छोड़ के आने होते हैं रात को कपड़े। स्टैंड है वो स्टैंड पे सुखा दिए हैं या फिर बालकनी के नीचे रस्सी बांधी हुई है तो वो वो मैं सुखा देती हूँ। बारिश वगैरह होगी तो भीगेंगे भी नहीं, और अगर ज़्यादा दिक्कत आएगी तो स्टैंड अपना अंदर रख लूँगी।
और फिर आ गई थी किचन में, तो जो साफ़ किए हुए बर्तन थे तो वो मैंने पहले सिंक में से निकाले हैं और इधर अपनी दवाई बनने के लिए रख दी है, क्योंकि दवाई का भी मेरा ऐसा ही होता है, मैं भूल जाती हूँ। भूलने का एक ये है कि अगर कोई टैबलेट वगैरह लेनी हो ना तो वो तो ले लें, लेकिन ये दवाई पहले बनानी पड़ती है, फिर इसको ठंडा करो, फिर इसको पियो, पीने का भी मन नहीं करता, पीने में टेस्ट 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 जो है इसका बड़ा गंदा लगता है। तो जब तक मेरी दवाई बन रही थी तब तक मैंने बर्तन साफ़ किए, बना के रख दिए, थोड़ी ठंडी होगी तो इसको पी लूँगी सब्ज़ी बनाने के बाद। और सब्ज़ी मैंने आलू गाजर की बनाई है और आलू और गाजर दोनों ना बहुत बारीक बारीक काटे हैं, क्योंकि सेम सब्ज़ी खा के ना, मतलब सेम सेम नहीं, वही सब्ज़ी आलू गाजर टमाटर और क्या कहते हैं मटर, मतलब सीज़न में ना जो सीज़न की सब्ज़ियाँ चलती हैं ना सीजनिंग, तो उनमें ना बोर से हो जाते हैं, ऊब जाते हैं। तो ये मैंने बहुत बारीक बारीक काटी है और इस ये भुजिया जैसी बन जाएगी। तो मेन कहने के जो है मेरा ये है कि आलू और गाजर की सब्ज़ी बनाई सिंपल है और बस इसमें जीरे वाला तड़का लगाया, मसाला डाल दिया, नमक मिर्च और अपने बेसिक मसाले डाले हैं, थोड़ा सा इसको मैश किया तो भुजिया जैसी बन गई है। और सूखी सब्ज़ी दही के साथ अच्छी लगती है खाने में, तो अच्छी लग रही थी, सिंपल बनी थी सब्ज़ी, लेकिन खाने में टेस्टी लग रही थी। और देखने में तो वैसे भी ऑरेंज और येलो का कॉम्बिनेशन था तो अच्छी लग रही थी। तो यहाँ पे खाना वाना मेरा खा लिया था सबने, तो थोड़ा सा मैंने ना दूध का मावा बनाने के रखा था, तो वो दोपहर को थोड़ा बन गया था, तो अभी मैंने रख दिया क्योंकि अभी भी मुझे कई काम करने हैं और इस टाइम तक ना थकान बहुत ज़्यादा हो जाती है मुझे, क्योंकि खाना बना रही होती हूँ साथ में और जो है सारी घर की एक बार से जो है क्लीनिंग, मतलब सामान सारा जो है समेटना होता है। डाइनिंग टेबल पे बच्चों का बैग रखा होता है, यहाँ पे कॉपी है, यहाँ पे किताब है, मतलब ये सब फैला ही रहता है। बहुत ज़्यादातर बच्चे जो है अपना कोशिश इनकी यही रहती है कि अपना जो है समेट के रखें, लेकिन फिर भी बच्चे हैं, कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत इधर उधर चलता है। तो उसके बाद बच्चे लगे हैं अपने अलग उस चीज़ में, वहाँ पे भी एक चीज़ है। और यहाँ पे मेरा एक ये कोरियर पार्सल आ गया था, तो वो मैंने सोचा मैं अभी इसको खोल के देख लेती हूँ, क्योंकि इसमें ना मैंने दो आइटम के पैसे दिए थे और दूसरा क्या था वो मुझे याद नहीं था। और ये मैंने एक मंगाई थी बोरोसिल की ग्लास वाली केटल, तो ये काफ़ी अच्छी थी। और एक मेरी मामाअर्थ की लिपस्टिक थी जो मैंने पहली बार ऑनलाइन मंगाई है। मैंने कभी ऑनलाइन लिपस्टिक वगैरह अपनी जो है पर्सनल चीज़ें मैं नहीं मंगाती हूँ। तो ये केटल तो काफ़ी अच्छी लगी है और ट्रांसपेरेंट भी है, तो वैसे भी अच्छी लग रही है, इसमें सब कुछ क्लियर दिख रहा है। और वहाँ लोग वो दोनों तीनों लगे हैं अपना लैपटॉप में, तो वियान के लिए लैपटॉप आया है तो उसकी खुशी में लगे हैं। और बस यहीं बजे हैं दस, तो मैं सोने चली।
तो भाई पार्सल तो खोल के देख लिया था और अब बज चुके हैं दस। कल मायरा का एग्ज़ाम है।
सो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care bye bye
Radhe Radhe.
Radhe Radhe.
Good night.
Good night नींद आ रही है बहुत ज़ोर की तो अभी हम सो ही जाते हैं।